हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारी इस नई वीडियो में जिसमें हम DSTL की यूनिट टू जो कि है Algebraic स्ट्रक्चर्स या फिर आप कह सकते हैं एल्जेब्रिक ग्रुप और भी ग्रुप थ्योरी के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो हम आ, उसको कंटिन्यू मतलब स्टार्ट करने वाले हैं और मोस्ट प्रोबेबली ये जो यूनिट है ये हमारी तीन वीडियोस में कवर हो जाएगी। जिसमें हम सब कुछ देखेंगे जी कैसे कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ होती हैं स्ट्रक्चर के अंदर किस तरीके के ग्रुप्स होते हैं abelian group sub group normal sub group coset ring field integral domain वगैरह सब देखेंगे परमुटेशन ग्रुप भी देखेंगे। सो, अगर आपको ये सब मिस नहीं करना है तो प्लीज़ हमारे साथ जुड़ जाइए और आप हमारे चैनल पे और भी वीडियोस के बारे में चेकआउट कर सकते हैं अदर सब्जेक्ट्स को भी हमने कवर करा हुआ है। और हाँ DSTL की जो यूनिट वन है वो हमने ऑलरेडी कवर कर दी है, आप हमारे चैनल पर जाकर उसको चेक कर सकते हैं, ठीक। और इस वीडियो के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएंगे, गूगल ड्राइव पे अपलोड कर दिए जाएंगे नोट्स, ओके। तो अभी कंटिन्यू करते आगे बढ़ते हैं, मतलब इस जो वीडियो का सबसे पहला टॉपिक है वो है Algebraic Structure, तो उसको पढ़ते हैं। तो Algebraic Structure को पढ़ने से पहले हमें कुछ पता होना चाहिए कि ऑपरेशन क्या होता है, बाइनरी ऑपरेशन क्या होता है या फिर टर्नरी ऑपरेशन क्या होता है। तो मगर मैं इतनी सब थ्योरी जो मैंने बहुत सारी लिखी हुई है इस सबका एक ग्लिम्प्स दे दूं तो बाइनरी ऑपरेशन कुछ नहीं होता, एक तरीके का ऐसा रूल जो कुछ आ, कुछ ऑपरेशंस परफॉर्म करेगा किन्हीं भी दो ऑपरेंट्स पर। और अगर मतलब अगर हम बेसिक बेसिक जनरल नॉलेज में बात जनरल सेंस में बात करें तो ऑपरेशन क्या होता है? ऑपरेशन होता है कुछ मतलब कुछ भी हम किसी चीज़ पे परफॉर्म करें, जैसे मान लो एडिशन का ऑपरेशन है तो तो हमने दो नंबर्स पे एडिशन का ऑपरेशन परफॉर्म करा तो हमने क्या करा, दोनों नंबर्स को ऐड करा, ये एक तरीके का ऑपरेशन हो गया, ठीक है। इसी तरीके से जब हम ऑपरेशंस को बेसिकली अगर दो ऑपरेंट्स के बीच में वर्क कर रहे हैं तो उसको कहते हैं बाइनरी ऑपरेशन। अगर सिंगल के ऊपर कर रहे हैं तो यूनरी, और अगर उससे ज़्यादा है तो थ्री पे टर्नरी, क्वाटरनरी, ऐसे बहुत से टाइप के ऑपरेशंस होते हैं। तो आप ऑपरेशन के बारे में ये सब थ्योरी पढ़ लीजिएगा, थ्योरी मैं नहीं बता रहा क्योंकि जो मैंने बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट था वो बता दिया क्या कि बाइनरी ऑपरेशन क्या होता है, क्लोजर प्रॉपर्टी क्या होती है, एक बार यहाँ पे पढ़ लीजिए। देखिए हाँ, अगर हमारा आ, कोई, चलिए आगे ही देख लेंगे, आप आगे आएगा क्लोजर क्या होता है, ठीक है, तब मैं आपको बता दूंगा, ठीक। तो अभी के लिए टेंशन मत लेना, अगर क्लोजर कहीं लिखा हुआ है तो मैं आगे बता दूंगा, वीडियो में क्लियर हो जाएगा। कंपोजिशन टेबल भी बता दूंगा कैसे बनती है, क्या होती है, उसके बारे में भी टेंशन मत लेना। अब कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं बाइनरी ऑपरेशन की। बाइनरी ऑपरेशन की सबसे पहली प्रॉपर्टी क्या है, एसोसिएटिव लॉ इसमें होल्ड होता है। एसोसिएटिव लॉ होता है क्या कि A operation B operation C equal to A operation B operation C. जहाँ पर ये देखो पहली बार बी ऑपरेशन सी ब्रैकेट में है, दूसरी बार में ए ऑपरेशन बी ब्रैकेट में है। तो ये जो हमने सेट रिलेशन थ्योरी में पढ़ा था ना एसोसिएटिव लॉ, ये कुछ कुछ वैसा ही है, ठीक है। उसका प्रूफ भी मैंने वहाँ पे कराया था, तो चाहो तो आप वहाँ से जाके प्रूफ भी देख सकते हो। ओके, अगली प्रॉपर्टी की ओर बढ़ते हैं। प्रॉपर्टी से पहले हम एक क्वेश्चन को देख लेते हैं। इसमें लिखा हुआ consider the positive integers, check whether the operation defined by A operation B equal to A square plus B for all A comma B belongs to A is associative और नॉट. हमें ये चेक करना है कि ऑपरेशन जो दिया हुआ है ये एसोसिएटिव है या नहीं। अगर एसोसिएटिव होगा तो ठीक है, अच्छी बात है, नहीं तो नहीं होगा तो कोई बात नहीं, ठीक है। तो अभी हमने पढ़ा पीछे क्या एसोसिएटिव के लिए क्या प्रॉपर्टी होती है, ये वाली, ठीक। हाँ, तो सबसे पहले निकालेंगे A operation B operation C, left hand side को लेके चल रहे हैं, ठीक है। तो अब इसके लिए सबसे पहले हमें बी ऑपरेशन सी चाहिए। अब हम यहाँ पे देखो ए ऑपरेशन बी हमें दे रखा है, तो हम यहाँ पे बी ऑपरेशन सी निकालना चाहेंगे इसकी तरीके से। तो यहाँ पे क्या है, पहले वाले का स्क्वायर, यानी कि पहला वाला यहाँ पे क्या है बी, बी का स्क्वायर प्लस सेकंड वाला ऐसी मतलब एडिशन के साथ, तो एडिशन के साथ सेकंड वाला, ठीक। अब इसका इसका ऑपरेशन निकालो। अब ध्यान से देखना, पहले वाले का स्क्वायर प्लस दूसरा वाला ऐसे ही, ठीक। अब A operation B operation C निकालते हैं। देखो पहले ये तो दे रखा है तो ये ऐसे ही लिख दिया। अब पहले वाले का स्क्वायर प्लस दूसरा वाला, पहले वाले का स्क्वायर ये हो गया, दूसरा वाला। अब देखो ध्यान से, राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड दोनों इक्वल नहीं है, तो ये एसोसिएटिव नहीं हुआ, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं, कम्यूटेटिव। कम्यूटेटिव का मतलब होता है A operation B equal to B operation A. अगर ये इस प्रॉपर्टी को होल्ड कर रहा है तो ये कम्यूटेटिव होगा, अगर नहीं होल्ड कर रहा है तो फिर वो कम्यूटेटिव नहीं होगा। इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन है यहाँ पर, ये देख लेते हैं। Consider the operation defined on Z. Z है यहाँ पे इंटीजर्स का set, the set of integers A operation B equal to A plus B minus two A B. हमें ये दे रखा है कि ए ऑपरेशन बी क्या परफॉर्म कर रहा है। Determine whether O is commutative और एंड एसोसिएटिव। तो कम्यूटेटिव भी करना, एसोसिएटिव भी करना। मैं कम्यूटेटिव बता दूंगा आपको, एसोसिएटिव आप खुद ही कर लेना, ठीक। हमें ये ये प्रूफ करना है, ठीक। तो सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड को लेंगे ए ऑपरेशन बी, तो इसको चेक करेंगे। ए ये हमारा क्या दे रखा है, A plus B minus two A B, okay. अब बी ऑपरेशन नहीं निकालते, बी ऑपरेशन ए मतलब B plus A minus two B A. देखो बी क्यों, क्योंकि हमने ए और बी की जगह रिप्लेस कर दी तो उल्ट वही यहाँ पे रिप्लेस कर देना, वही चीज़ आ जाएगी। ये आ गया। अब ध्यान से देखो, ए बी प्लस ए लिखूँ चाहे ए प्लस बी लिखूँ, बात तो एक ही होती है, तो ए प्लस बी लिख दिया। और अगर मैं बी इंटू ए लिखूँ चाहे ए इंटू बी लिखूँ, बात तो एक ही है, है ना। मतलब थ्री इंटू टू भी सिक्स होता है और टू इंटू थ्री भी सिक्स होता है, तो वहीं से मैंने ये वाली बात लिख दी। अब ध्यान से देखो, ये वाली साइड और ये वाली साइड इक्वल होगी तो लेफ्ट हैंड साइड और आर एच दोनों इक्वल हो गए, तो यानी कि ये कम्यूटेटिव है, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं, आइडेंटिटी एलिमेंट। आइडेंटिटी एलिमेंट हमने यहाँ पे माना है ई। अब ध्यान रखना, ग्रुप थ्योरी में जब भी मैं आइडेंटिटी एलिमेंट बोलूँगा तो मैं ई को रेफर करूँगा, ठीक है। ई होता है हमारा आइडेंटिटी एलिमेंट। जैसे हम मैट्रिक्स में आइडेंटिटी को आई से डिनोट करते हैं, यहाँ पे हम आइडेंटिटी को ई से डिनोट करते हैं, ठीक। ये टर्म है जो हम मोस्टली यूज़ करेंगे। An element E on a non empty set A is called identity element. अगर हम देखो आइडेंटिटी एलिमेंट होता क्या है, पहले इधर देखो, अगर हम मैट्रिक्स के रिलेशन में बात करें तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स वही तो होती थी जिससे कुछ भी मल्टीप्लाई कर दो या फिर, है ना, अगर हम किससे कोई भी मल्टीप्लिकेशन का ऑपरेशन लगा दें तो वो वही मैट्रिक्स आ जाती थी। मतलब अगर ए इंटू आई करूँ मैट्रिक्स की टर्म्स में तो वो ए ही आता था। ऐसे यहाँ पर है, यहाँ पर क्या है, मल्टीप्लिकेशन नहीं कर रहे हैं हम, ऑपरेशन लगा रहे हैं। अगर एक का ऑपरेशन ई के साथ करो, चाहे कोई भी ऑपरेशन करो, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन और तरीके को कोई सा भी ऑपरेशन करो, ठीक, तो वो हमेशा ए ही देगा, ठीक। और अगर, अगर ये ई हमारा राइट में लिखा है तो आ, हमारी जो होगी वो राइट आइडेंटिटी होगी, लेफ्ट में लिखा है तो लेफ्ट आइडेंटिटी होगी, ठीक है। अब इनवर्स ऑफ एलिमेंट, इनवर्स ऐसे होगा कि अगर हमारा ऑपरेशन करने के बाद आइडेंटिटी एलिमेंट आ जाए तो वो ई होगा। जैसे हमारा ए इंटू ए इनवर्स क्या आता था, आई आता था मैट्रिक्स में, ठीक, वैसे ही यहाँ पे ये है ए ऑपरेशन बी अगर करेंगे परफॉर्म तो वो हमारा आइडेंटिटी एलिमेंट होगा, ठीक। ऐसे ही अगर हम बी ऑपरेशन ए करना चाहें तो वो भी ई के इक्वल होगा। आई होप ये क्लियर हो गया आपको। अब हम आगे बढ़ते हैं। कैंसिलेशन लॉ, देखिए कैंसिलेशन लॉ में क्या है, एक हमारा अगर कोई बाइनरी ऑपरेशन ओ है किसी भी सेट ए पर तो ये लेफ्ट कैंसिलेशन लॉ को सेटिस्फाई करना चाहिए। मतलब हम पहले करते ऐसे ही कर देते थे ना, अगर हम ध्यान से देखिए three into x is equals to three into y होता था तो हम सीधे सीधे थ्री को काट देते थे और x is equals to y लिख देते थे, याद है? ये सब हम करते थे जब हम एक्स और वाई की वैल्यूज़ को फाइंड आउट करते थे, ठीक। तो वहाँ हम कैंसिलेशन लॉ ही लगा रहे होते थे, बट वहाँ हम सोचते नहीं थे लॉ के बारे में, सीधे लगा देते थे। यहाँ हम सोच रहे हैं लॉ के बारे में कौन सा लॉ है, ठीक है। ये है अलजेब्रा, पढ़ लो अलजेब्रा को, समझ में आ गई बात, नहीं तो बैक लग जाएगी। ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक, कोई बात नहीं, ध्यान से देना। अब उसके ख्याल में छोड़ दो, चली गई तो चली गई, अब यहाँ आ जाओ, वास्तविकता में जियो, इमेजिनेशन में कहाँ जी रहे हो। खैर अगर हमारा आ, जो कैंसिल वाला एलिमेंट, कैंसिलिंग वाला एलिमेंट है, अगर वो लेफ्ट में है तो वो लेफ्ट कैंसिलेशन लॉ होगा, राइट में है तो वो राइट कैंसिलेशन लॉ होगा। यहाँ पे आपको क्लियर हो रही है बात, ठीक। अब Algebraic Structure क्या होता है, डेफिनेशन ब्ला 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 देखते रहना, मैं इतना बता दे रहा हूँ। इसमें कोई एक ग्रुप होता है, मैं सॉरी ग्रुप कह रहा हूँ, सबसेट हो, कोई एक सेट होता है नॉन एम्प्टी सेट जी और एक ऑपरेशन होता है, अगर दोनों को कंबाइन करके लिख दो तो वो Algebraic Structure बन जाता है। इतना समझ लो, डेफिनेशन रट लेना, ठीक। अब कोई भी Algebraic Structure ग्रुप तब कहलाएगा जब वो पांच या कुछ पर्टिकुलर प्रॉपर्टीज़ को वो सेटिस्फाई करेगा। वो प्रॉपर्टीज़ क्या हैं? क्लोजर प्रॉपर्टी। क्लोजर प्रॉपर्टी क्या होती है? अगर देखो जैसे कि अगर तुम्हारा कोई एक एलिमेंट है, कोई दो एलिमेंट है, मान लो एक्स भी है तुम्हारा एलिमेंट सेट जी का और वाई भी एलिमेंट जी का है, ठीक है, सेट, ठीक है। तो अगर मैं एक्स ऑपरेशन वाई लूँ तो वो भी जी के अंदर आना चाहिए। जैसे मान लो आ, मेरा कोई सेट है one two three four five six, ठीक है, ऐसे करके है, और मुझे ऑपरेशन दे रखा मल्टीप्लिकेशन का, और अगर मैंने एलिमेंट लिया टू और थ्री, ठीक, तो टू ऑपरेशन थ्री करूँगा मैं, टू ऑपरेशन क्या है, मल्टीप्लिकेशन टू इंटू थ्री। तो अगर सिक्स मेरा उसके अंदर है जो मेरा सेट जी है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या होगा कि वो ग्रुप होगा, अदरवाइज वो ग्रुप नहीं होगा। I hope ये बात अब आपको क्लियर हो गई होगी। आगे बढ़ते हैं इसको। एसोसिएटिव लॉ अभी बताया मैंने, एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी अभी बता दिया मैंने, एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स ये भी बता दिया, ठीक। आगे बढ़ते हैं अब, ये तो बता दिया मैंने, अब नहीं बता रहा, नहीं समझ में आया, पीछे आगे देखो वीडियो। तो अगर हम बात करें जो अगर केवल कोई Algebraic Structure जी वन प्रॉपर्टी को फॉलो करेगा तो वो ग्रुपॉइड होगा, अगर जी वन को भी फॉलो करे और जी टू को भी फॉलो करे तो मतलब वो सेमी ग्रुप होगा। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर जी वन, जी वन मतलब सिर्फ क्लोजर प्रॉपर्टी को फॉलो करेगा, अगर जी वन और जी टू यानी कि क्लोजर और एसोसिएटिव दोनों है तो वो सेमी ग्रुप हो गया। G one G two G three यानी कि क्लोजर भी है, एसोसिएटिव भी है और हमारा आइडेंटिटी एलिमेंट भी एग्जिस्ट करता है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि वो मोनोइड हो गया। अब अगर वो चारों प्रॉपर्टीज़ को फॉलो करता है यानी कि क्लोजर, एसोसिएटिव, आइडेंटिटी और इनवर्स सब कुछ होता है तो वो ग्रुप कहलाएगा, ठीक। तो इस पर एक क्वेश्चन देख लेते हैं, इसमें लिखा हुआ है, ये सब दिया हुआ है हमें, ठीक है। आई होप ये क्वेश्चन विजिबल होगा। Let G is equals to A comma B such that A comma B belongs to R, rational यानी कि रियल नंबर को सेट दे रखा है। Defined binary operation on G by A operation B equal operation A comma B operation C comma D equals to A C plus A C comma B C plus D for all A comma B C comma D belongs to G, ठीक है। Show that G comma E G comma O is a group. तो हमें ये ग्रुप प्रूव करना है। तो प्रूव करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, क्लोजर प्रॉपर्टी को प्रूव करेंगे, फिर एसोसिएटिव, फिर existence of identity, then existence of inverse. अगर ये चारों प्रॉपर्टीज प्रूव हो जाएँ तो वो हमारा ग्रुप प्रूव हो जाएगा। तो क्लोजर प्रॉपर्टी के लिए क्या होता है कि हमारा वही होता है कि ए आ, मतलब पहला एलिमेंट और दूसरा एलिमेंट अगर हमारा उसके अंदर बिलोंग कर रहा है जी के अंदर, ठीक है, तो हमारा जो ऑपरेशन होगा वो भी जी को बिलोंग करेगा, ठीक। तो यहाँ पर हमने देखा A comma B C comma D, पहला एलिमेंट ये है, दूसरा एलिमेंट ये है। यहाँ पे इसको हमने ये क्वेश्चन में ऐसे दे रखा था तो हम ऐसे लेके चल रहे हैं, जी के अंदर बिलोंग कर रहा है तो हमारा जो ऑपरेशन आएगा वो क्या आएगा, ये आएगा, ये आया, और ये भी हमारा क्या है, जी को बिलोंग करेगा। क्यों? क्योंकि हमारे रियल नंबर का सेट है और रियल नंबर के सेट में जहाँ पर हमें ये कंडीशन डिफाइंड है कि A is not equal to zero, तो मतलब A is not equal to zero और C is not equal to zero. क्यों? क्योंकि पहला एलिमेंट नॉन जीरो होना चाहिए, अदरवाइज नहीं तो वो गड़बड़ हो जाएगी बात, क्लोजर नहीं होगा फिर, ठीक है। तो अगर ऐसी कंड-, ये कंडीशंस फॉलो कर रहा है तो फिर वो क्लोजर होगा, ठीक है। आगे एसोसिएटिव, एसोसिएटिव में क्या होता है कि वही एसोसिएटिव लॉ को प्रूफ करना है, ठीक। तो हमने तीन एलिमेंट मान लिए, A comma B, C comma D और ई कॉमा एफ, तीन एलिमेंट माने। अब यहाँ पर हमने ये माना कि ए, सी और ई मतलब पहले पहले एलिमेंट एक दो तीन, मतलब तीनों सेट उसके आ, जो ये हमने एलिमेंट्स माने हैं, इनके पहले पहले नंबर्स जो पहले पहले कोऑर्डिनेट्स हैं वो ज़ीरो ना हो, ठीक। तो फिर अब हम क्या करेंगे, तीनों का कंपोजिशन निकालेंगे। जैसे कैसे एसोसिएटिव लॉ क्या था, A operation bracket B operation C equals to A operation B in a bracket then C, यही तो था, ठीक। तो ये प्रूफ करना है हमें। तो पहले हमने लेफ्ट हैंड साइड ली, लेफ्ट हैंड साइड को इक्वल प्रूफ करने के लिए हमने क्या करा, सॉल्व करा इसको। तो सबसे पहले सॉल्व करने पर सी कॉमा डी और ई कॉमा एफ का ऑपरेशन। तो हमारा जो क्वेश्चन है उसमें क्या given condition, A C comma B, B C plus D, ठीक है। तो ए सी यानी कि ए पहले और तीसरे की मल्टीप्लाई, तो पहले और तीसरे की मल्टीप्लाई और दूसरे और तीसरे की मल्टीप्लाई प्लस चौथा वाला, ठीक, दूसरे तीसरे की मल्टीप्लाई प्लस चौथा वाला, तो D D E plus F, ऐसे ये निकल आया। सिमिलरली हम इसको भी निकाल लेंगे, इसकी राइट हैंड साइड को, और ये दोनों इक्वल प्रूफ हो जाएँगे। क्यों? क्योंकि देखो ये भी और ये भी इक्वल हो गया, तो ये इक्वल प्रूफ हो गया। इसका मतलब क्या हुआ कि ये एसोसिएटिव हो गया, ठीक। आगे बढ़े, आइडेंटिटी एलिमेंट पे आ जाए। तो हम अगर मान लें कि हमारे पास, मतलब वैसे तो क्वेश्चन में गिवन नहीं है कि किस तरीके का ऑपरेशन है, ठीक। अगर क्वेश्चन में गिवन हो कि किस तरीके का ऑपरेशन है, एडिशन है, मल्टीप्लिकेशन है, तब हम हमारे पास चॉइसेस होती हैं कि हमारा पास आइडेंटिटी एलिमेंट नोन होता है मोस्ट प्रोबेबली। लेकिन अगर ऑपरेशन ओ ऐसा दिया हो कि ओ हो, मतलब आपको पता ही नहीं कर क्या रहे हैं, ठीक है, इसमें हमें पता ही नहीं हम कर क्या रहे हैं, एडिशन कर रहे हैं या मल्टीप्लिकेशन कर रहे हैं, ठीक। तो तब हम आइडेंटिटी एलिमेंट को फाइंड आउट करते हैं और चेक करते हैं कि क्या वो जी के अंदर बिलोंग कर रहा है, और जी हमारा यहाँ पर क्या है, रियल नंबर का सेट। तो हमने माना कि x comma y identity element है जी का, ठीक। अब चेक करेंगे कि पहले तो identity element x comma y की वैल्यू को निकालेंगे, देन फिर चेक करेंगे क्या वो जी के अंदर सेटिस्फाई कर रहा है, जी की कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा होगा, तो फिर वो आइडेंटिटी एलिमेंट एग्जिस्ट करेगा। के लिए हमने ये वाली प्रॉपर्टी लगा दी कि E comma A, E operation A equal to A होता है, ठीक है। तो E operation A, E operation A मतलब वही अभी जो क्वेश्चन में वो कंडीशन गिवन थी A C comma B C plus D, उससे निकाल लिया ये, ठीक, is equals to A, A यानी कि ए कॉमा बी, ठीक। अब यहाँ पे देखो अगर कंपेयर करें ध्यान से इन दोनों के, इसको और इसको इक्वल रखेंगे तो फिर हमें एक्स की वैल्यू वन मिल गई और y plus y A plus B को रखेंगे इसके इक्वल, बी के इक्वल, तो वाई की वैल्यू जीरो मिल गई। तो ये क्या हो गई हमारा आइडेंटिटी एलिमेंट हो गया। अब ध्यान से देखो one comma zero, one comma zero real number के सेट में आता है, तो इसका मतलब आइडेंटिटी एग्जिस्ट करेगी, ठीक। अब एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स सिमिलर जैसे हमने आइडेंटिटी एलिमेंट के साथ करा वैसे ही हम इसके साथ करेंगे इनवर्स के साथ, एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स के साथ, ठीक है। अगर हमारे पास ऑपरेशन पर्टिकुलरली स्पेसिफाई ना हो क्वेश्चन में कि वो एडिशन है, मल्टीप्लिकेशन है, कुछ और है, और ओ टाइप में दे रखा हो, तो हम इनवर्स और आइडेंटिटी को निकालते हैं, ठीक। हमने इनवर्स मान लिया एक्स कॉमा वाई, कंफ्यूज मत हो जाना ऊपर वाले और एक्स कॉमा वाई और नीचे वाले एक्स कॉमा वाई को, वो तो निकल आया वन कॉमा जीरो अब आइडेंटिटी, ठीक है। यहाँ पे इनवर्स है एक्स कॉमा वाई, ठीक। तो अभी हमने पीछे पढ़ा था कि अगर हम किसी भी इन्वर्स का कंपोजिशन करें, कंपोजिशन मतलब ऑपरेशन किसी भी एलिमेंट के साथ, तो वो क्या, उसी मतलब मान लो ए का ए इन्वर्स के साथ कंपोजिशन करें तो वो क्या आएगा, आइडेंटिटी एलिमेंट। तो एक्स कॉमा वाई का हम अगर कंपोजिशन करें ए कॉमा बी के साथ तो हमारा क्या आना चाहिए, आइडेंटिटी एलिमेंट, अगर x comma y a comma b का इन्वर्स है, ठीक। अब इसका हमने कंपोजिशन निकाला वही a c comma b c plus d से, तो ये ऐसे आ गया। अब हम इसको कंपेयर करेंगे तो फिर हमारे पास एक्स की वैल्यू वन अपॉन ए और वाई की वैल्यू माइनस का बी अपॉन ए आ गई। अब ये ध्यान से देखो, ये हमारा रियल नंबर के सेट में बिलोंग करेगा, ठीक, for all values of a and b, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा इन्वर्स हो जाएगा। अब देखो चारों की चारों प्रॉपर्टीज वेरीफाई हो गई, तो यानी कि ये ग्रुप हो गया। अब एक अलग तरीके के ग्रुप की बात करते हैं, इसमें कुछ नहीं होता है, पिछली चारों प्रॉपर्टीज़ तो फॉलो करेगा ही, लेकिन एक एक प्रॉपर्टी और होती है इसमें ऐड, ऐड क्या वो होती है, कम्यूटेटिव। अगर पिछली चारों यानी कि क्लोजर भी हो, एसोसिएटिव हो, आइडेंटिटी एग्जिस्ट करे, इन्वर्स भी एग्जिस्ट करे और साथ ही साथ कम्यूटेटिव भी हो, तो वो अबेलियन ग्रुप होगा। ओके, कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। अब यहाँ पे हमें प्रूफ करना है कि the cube root of unity form an abelian multiplicative group, मतलब कोई यूनिटी का क्यूब रूट, यानी कि हमने माना कि x is equals to one x one की पावर वन बाई थ्री, यानी कि यूनिटी है वन और उसका क्यूब रूट निकाल रहे हैं हम। तो अगर हम इस इक्वेशन को सॉल्व करें तो जो हमारे रूट्स आएंगे वो आएंगे ये one comma minus one plus minus under root three i by two, ठीक। अब यहाँ पे हमने मान लिया कि जो हमारा पॉजिटिव वाली टर्म थी उसको ओमेगा और नेगेटिव वाली टर्म को ओमेगा स्क्वायर मान लिया, ठीक। इस तरीके से माना है कि हम अगर हम ओमेगा क्यूब करेंगे तो वो हमारा हमारा वन आएगा, ना, ना मानो तो फिर इनकी मल्टीप्लाई करके देख लेना वो वन ही आएगा, ठीक। तो अब हमने हमारे पास जो रूट्स हैं वो क्या हो गए, one comma omega comma omega square, ठीक है। तो अब अगर हम देखें तो अगर हम इसका कोई एक सेट बना लें जी नाम से, तो वो ये बनेगा G is equals to set one comma omega comma omega square, ठीक। अब अब हम इसकी कंपोजिशन टेबल बनाएंगे। अब देखो ध्यान से कंपोजिशन टेबल बनाते कैसे हैं। हमारा क्वेश्चन में गिवन है कोई ऑपरेशन है वो है मल्टीप्लिकेशन, ठीक। तो हमने यहाँ पे ऑपरेशन लिखा मल्टीप्लिकेशन, अगर एडिशन लिखा होता तो एडिशन लिख देते, ठीक। मल्टीप्लिकेशन लिया तो मल्टीप्लिकेशन, सारे एलिमेंट्स ग्रुप के ऐसे भी और ऐसे भी, कॉलम वाइज और रो वाइज, तीनों तरीके से, दोनों तरीके से लिख लो, ठीक। लिख लिए। अब वन और वन, वन ये वाला वन जो ये वाला वन है और ये वन और ये वन, इन दोनों का निकालो ऑपरेशन के हिसाब से कंपोजिशन। तो देखो अगर वन की मल्टीप्लाई वन से करूँगा तो क्या आएगा वन, ठीक। वन की मल्टीप्लाई ओमेगा से करूँगा क्या आएगा ओमेगा, ठीक। वन की मल्टीप्लाई ओमेगा स्क्वायर से करूँगा क्या आएगा ओमेगा स्क्वायर, ठीक। ऐसे ही वन की मल्टीप्लाई ओमेगा से करी ओमेगा, ओमेगा की मल्टीप्लाई ओमेगा किससे करी तो ओमेगा स्क्वायर, ओमेगा की मल्टीप्लाई ओमेगा स्क्वायर से करी तो क्या आ गया ओमेगा क्यूब, ओमेगा क्यूब कितना है वन, ठीक, ऊपर लिखा हुआ है यहाँ पर ये देखो, ठीक। तो ये वन आ गया। ऐसे ये करेंगे तो ये ओमेगा स्क्वायर वन एंड ओमेगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि ओमेगा की क्यूब, ओमेगा की पावर थ्री कितनी है? वन, और ये कितना बन गया? ओमेगा की पावर फोर, यानी कि omega into omega cube, omega cube is equals to one, which means omega into one, तो यानी कि ये ओमेगा आ गया, ठीक। अब अब ध्यान से देखो, जितने भी एलिमेंट थे जी के वो सब कंपोजिशन टेबल में आ रहे हैं, सारे के सारे आ गए, इसका मतलब कि ये क्लोजर है। अगर एक भी एलिमेंट छूट जाता कंपोजिशन टेबल में आने से, मान लो इस पूरे टेबल में कहीं भी, भी वन ना आता, ठीक, तो ये क्लोजर नहीं होता, ठीक है। तो ये क्लोजर हो गया। अब एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को प्रूव करना है तो उसके लिए हमने क्या करा, तीन एलिमेंट ले लिए, one, one omega and omega square, ठीक। अब हम यहाँ से निकालेंगे one cross omega, composition table में देखना, one cross omega, one cross omega, one cross omega, one cross omega कितना है, ओमेगा, तो यहाँ पे ओमेगा लिख दिया है, ठीक है। ऐसे ही omega cross omega square, omega cross omega square one है, तो यहाँ पर वन लिख दिया। ऐसे ही राइट हैंड साइड में लेके चलना, उन दोनों को प्रूफ कर देना। मतलब ये जो मल्टीप्लिकेशन है ये तुम्हें कंपोजिशन टेबल के हिसाब से देख करके लिखनी पड़ेगी। समझ में आ गई बात? एसोसिएटिव प्रूफ हो गया। आगे बढ़ते हैं अब। अब अगर आपने टेबल में ध्यान से देखा होगा कि तो हमने ऑब्जर्व करा कि वन की मल्टीप्लाई किसी भी एलिमेंट से करो तो वो वही एलिमेंट आ रहा था। मतलब वन की मल्टीप्लाई वन से करो तो वन आ रहा था, वन की मल्टीप्लाई ओमेगा से करो तो ओमेगा आ रहा था, ओमेगा स्क्वायर से करो तो ओमेगा स्क्वायर आ रहा था, ठीक है। तो वन हमारे यहाँ पे क्या हो गया, आइडेंटिटी एलिमेंट, ठीक। अब इनवर्स कैसे निकालेंगे, इनवर्स ऐसे निकालेंगे, ध्यान से देखो, अगर हम वन की मल्टीप्लाई वन से कर रहे थे तो क्या आ रहा था, आइडेंटिटी एलिमेंट वन आ रहा था, तो यानी कि वन का इनवर्स क्या हो गया, वन, ठीक। ऐसे ही अगर हम ओमेगा की मल्टीप्लाई ओमेगा स्क्वायर से कर रहे थे तो क्या आ रहा था, वन, आइडेंटिटी एलिमेंट आ रहा था, इसका मतलब ओमेगा का, ओमेगा का वो जो इनवर्स हो गया वो क्या हो गया, ओमेगा स्क्वायर, और ओमेगा स्क्वायर का इनवर्स क्या हो गया, ओमेगा, ठीक है। दोनों एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करेंगे, ठीक, ये हो गया। अब कम्यूटेटिव प्रूफ करना है, कम्यूटेटिव प्रूफ करने के लिए A B equal to B A proof करना है उस फॉर्म में, ठीक। तो हमने दो एलिमेंट मान ली, ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर, ठीक है, उन दोनों का मतलब रूल में लगाया और फिर वो इक्वल प्रूफ कर दिए, ठीक। तो इसका मतलब ये कम्यूटेटिव भी हो गया। आई होप ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। अब इस, इस तरीके के बहुत सारे क्वेश्चन हैं इस, इन नोट्स के अंदर, आप उसको खुद से ट्राई करिए। मैं चाहता हूँ आप थोड़ा बहुत मेहनत करिए उसके ऊपर, सॉल्यूशन उसमें सब में गिवन है, ठीक है। अगर कोई दिक्कत है सॉल्यूशन को देखिए, अगर फिर भी क्लियर ना हो डाउट कमेंट कर दीजिए, हम आपकी समस्या का समाधान कर देंगे, ठीक है। बट ऐसे एक एक करके सारे क्वेश्चंस कराना तो बहुत मुश्किल है, बहुत ही मुश्किल, क्योंकि ये काफ़ी लंबा चैप्टर है। तो अब मैं आपको सीधे मेन थ्योरम्स पे लेके चलता हूँ, आगे जो आने वाली हैं आपके एग्ज़ाम में भी और क्वेश्चंस के साथ भी। तो क्वेश्चंस आप ट्राई करिएगा, ना हो तो हमसे पूछ लीजिएगा, ओके। ये कुछ थ्योरम्स हैं जो इम्पोर्टेंट हैं आपके एग्ज़ाम एस्पेक्ट्स को लेकर के, तो हम इनको देख लेते हैं एक बार। ज़्यादा नहीं है, पूरे चैप्टर के अंदर ऐसे ही तीस पैंतीस थ्योरम के आसपास होंगी।
डर मत जाना, हो जाएँगी सब, ठीक है? ईजी ईजी एक बार करके देखना, हो जाती है सारी। तो पहले थ्योरम है कि a group in which each element is inverse of itself is an abelian group. तो ये कह रहा है कि अगर कोई एक ऐसा ग्रुप जिसके अंदर हर एक एलिमेंट का इन्वर्स वही एलिमेंट आ जाए, मतलब अगर मैं ए इन्वर्स निकालूं तो वो ए के इक्वल आ जाए, ऐसी बी इन्वर्स निकालूं तो वो बी के इक्वल आ जाए, तो वो अबेलियन होगा, ठीक। तो ग्रुप तो पहले से ही है, ठीक। अब अगर हम इसे कम्यूटेटिव प्रूफ कर दें इन प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करके तो वो अबेलियन हो जाता है, क्योंकि अबेलियन में एक ही एडिशनल प्रॉपर्टी लगती है, क्या, जिसमें होती है कम्यूटेटिव, ठीक। तो हम इसको कम्यूटेटिव प्रूफ करेंगे। अब यहाँ पर जो सब कुछ गिवन था जो मैंने लिख दिया, ठीक। अब अगर हम देखें तो अगर हम ए ऑपरेशन बी इनवर्स निकालें तो वो ए ऑपरेशन बी ही तो होगा, है ना, क्योंकि every element is inverse of itself. तो ये एक एलिमेंट है और इसका इनवर्स क्या होगा, यही एलिमेंट, ठीक। अब लेकिन हमें एक प्रॉपर्टी के थ्रू पता है, ये थ्योरम भी आगे चल के याद कर लेना इस बात को कि ए ऑपरेशन बी इनवर्स क्या होता है, B inverse operation A inverse होता है, ठीक है। ये बात ध्यान में डाल लो, ये याद कर लेना इस बात को, ये एक थ्योरम भी आगे चल के हम प्रूव कर रहे होंगे उसको। तो अगर ये भी है और ये भी है तो इन दोनों को इक्वल रख देंगे। अब इन दोनों को इक्वल, सॉरी ये तो है ही और ये भी है। अब ध्यान से देखो, बी इनवर्स किसके इक्वल है, बी के, तो बी लिख दिया। ए इनवर्स किसके इक्वल है, ए के, तो ए लिख दिया, ठीक। अब ये हो गया प्लस ये हो गया, तो इन दोनों का अगर मैं इक्वल लिख दूं तो इसका मतलब क्या हुआ, A operation B equal to B operation A, ठीक। ये कम्यूटेटिव प्रूव हो गया, इसका मतलब जो हमारा जी है वो एक अबेलियन ग्रुप हो जाएगा, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं, अगली थ्योरम पे आते हैं। अगर इसमें ये रखा है let G comma O be a group then G has unique identity element, number one पे हमें प्रूव करना है। तो अगर हम आ, हम देखें तो हमने क्या करा, इसके लिए दो आइडेंटिटी एलिमेंट माने। अगर हम बेसिकली अगर हम किसी भी चीज़ को यूनिक प्रूफ करना चाहते हैं अगर ग्रुप के अंदर, तो क्या करेंगे हम आ, दो एलिमेंट अलग अलग मानेंगे। अगर हमने उनको इक्वल प्रूफ कर दिया आ, आ, बाद में आगे चल के सॉल्यूशन जो भी करा हमने अपनी प्रॉपर्टीज़ लगाई उसको इक्वल प्रूफ कर दिया, तो वो यूनिक एलिमेंट प्रूव हो जाता है। ये हमारी बहुत बढ़िया बात है अलजेब्रा में, ठीक। तो अब हमने क्या करा, ई और ई डैश दो आइडेंटिटी एलिमेंट माने, ठीक। अब एक एलिमेंट माना ए जी के अंदर, तो अगर हम आ, याद करें हमारा जो आइडेंटिटी वाला कंपोजिशन था वो क्या कहता था कि अगर हम किसी भी आइडेंटिटी का कंपोजिशन करें किसी भी एलिमेंट के साथ तो वो वही एलिमेंट आता है, ठीक है। तो अगर मैं ए ऑपरेशन ई निकालूँ तो वो ए आएगा और ए ऑपरेशन ई डैश निकालूँ तो वो भी ए आएगा, ठीक। तो इसका मतलब क्या हुआ, ए ऑपरेशन ई और A operation E dash equal हो गए आपस में, है ना। हाँ, अब ध्यान से देखो, अगर मैं ए को ए से कैंसिल आउट कर दूँ तो वो E dash equals to E हो जाएगा, यानी कि वो यूनिक हो जाएगा और वो प्रूव हो जाएगा। लेकिन मुझे कैंसिल नहीं करना है अलजेब्रा में, तो मैं क्या लगाऊंगा, ध्यान से देखो ये लेफ्ट साइड में है, तो कौन सा लॉ लगा दूँ? लेफ़्ट कैंसिलेशन लॉ। अगर मैं लेफ़्ट कैंसिलेशन लॉ लगा दूँगा तो ए ए हट जाएगा और फिर E is equals to E dash proof हो जाएगा। तो यानी कि हमारी पहली वाली जो पार्ट है वो प्रूफ हो जाएगा। इसी वे में आप सेकंड पार्ट को भी देखिएगा। सेकंड पार्ट मैं नहीं बता रहा हूँ आपको क्योंकि वो सेम है, बस उसमें इन्वर्स के लिए करते हैं, ठीक। उसको आप करिएगा खुद से, ना हो नीचे कमेंट में पूछ लेना, ठीक है। अगर मैं बताऊं तो मैंने बहुत सारी थ्योरम्स जो जो आपको मिल मैं ढूंढ पाया है इस चैप्टर के लिए, वो सब मैंने इसमें डाल दी हैं आपके नोट्स के अंदर, तो आप उनको देख लीजिएगा। लेकिन वो कुछ ज़्यादा मतलब आती नहीं है, लेकिन पढ़ लेना उनको भी, ठीक है। जैसे ये वाली थ्योरम है, ये बहुत बार तो नहीं आई है, लेकिन मुझे मिली तो मैंने डाल दी, ठीक। इसका सॉल्यूशन नीचे मैंने पूरा प्रूफ कर रखा है, खुद करना है इसको, मैं नहीं बताऊंगा। मैं सिर्फ उन्हीं थ्योरम्स को बता रहा हूँ जो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि थ्योरम्स तो बहुत हैं, उसके लिए मुझे बहुत सारी वीडियोस बनानी पड़ेंगी और वो तो एक हेक्टिक टास्क हो जाएगा, ठीक है। तो थोड़ा हासिल करो और बनाओ इनको, इनको प्रिपेयर करो खुद से, क्योंकि खुद भी करना पड़ेगा यार, ये तो मैं नहीं करा पाऊँगा इतना ना। खैर तो इनको आप देखना, अगर कोई दिक्कत हो परेशान भी मत होना, बता देना, हम समाधान कर देंगे आपका, ठीक है। ऐसे ही हम बैठे हैं यहाँ पे आपके लिए, टेंशन मत लो। लेकिन हाँ, ये थ्योरम देख लेना, इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। जो इंपॉर्टेंट थ्योरम है वो मैं आपको बता रहा हूँ इस वीडियो के अंदर, ठीक है। तो हम इस थ्योरम को स्किप करके अब जो इंपॉर्टेंट थ्योरम है उस पर आते हैं सीधे। अब जैसे ये थ्योरम है, ये थोड़ी सी अलग टाइप की है, तो मैं बता दे रहा हूँ इसमें क्या है। इसमें मैं एक पार्ट बताऊंगा, दूसरा पार्ट खुद देख लेना, और मैं राइट कैंसिलेशन लॉ बता दूंगा। कह रहा है कि हर एक ग्रुप कैंसिलेशन को पजेस करेगा। तो फर्स्ट पार्ट कह रहा है कि if A operation C is equals to B operation C for A comma B comma C belongs to G, then A equal to B, ये हमें प्रूव करना है, ठीक। तो हमें क्या गिवन है, A operation C is equals to B operation C given है, ठीक। अब हम क्या करेंगे, सी इनवर्स को दोनों तरफ लगा देंगे ऑपरेशन के साथ, ठीक। तो अगर हम सी इनवर्स यहाँ भी लगा दें, सी इनवर्स यहाँ भी लगा दें, और फिर देखो ध्यान से, अगर हम एसोसिएटिव लॉ लगाएं, क्यों, क्योंकि ये ग्रुप है, जी जो है वो हमारा एक ग्रुप है, तो अगर हम ग्रुप में देखें तो वो एक एसोसिएटिव लॉ को भी फॉलो करता है, तो यानी कि हम यहाँ पे एसोसिएटिव लॉ लगा सकते हैं। तो सी ऑपरेशन सी इनवर्स क्या होगा, ई और B operation E, E sorry C operation C inverse यहाँ पे भी ई हो जाएगा। अब ए की कंपोजिशन किसी के भी साथ करो तो वो क्या आती है, हमेशा वही एलिमेंट आ जाता है, तो यहाँ पे ए और बी आ जाएगा। I hope ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। ऐसे ही अगर हम लेफ्ट कैंसिलेशन लॉ करेंगे तो कुछ नहीं है, जो यहाँ पे सी इनवर्स राइट में लगाया है वो वहाँ पे लेफ्ट में लगा देना, ठीक है, और वो बात प्रूफ हो जाएगी, ठीक। अब अगली थ्योरम पे बढ़ते हैं। वाली थ्योरम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार आई है एग्जाम्स में, तो मैंने इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर दिया। इंपॉर्टेंट मतलब इंपॉर्टेंट है, पढ़ लेना अच्छे से, ठीक है। पहला पार्ट इसका इतना इंपॉर्टेंट नहीं जितना कि दूसरा है। पहले पार्ट में कह रहा है कि ए इनवर्स का इनवर्स इक्वल्स टू ए होगा, ये प्रूफ करना है, ठीक।
तो हमें ये पता है अगर हम इनवर्स का कंपोजिशन किसी उस उसी एलिमेंट के साथ करें तो हमेशा ई आता है, ठीक। तो हमने क्या करा, ए इनवर्स का कंपोजिशन निकाला ए के साथ तो वो क्या आया, ई, ठीक। अब हमने क्या, हमने इसमें दोनों तरफ ए इनवर्स का इनवर्स का कंपोजिशन लगा दिया। ये थोड़े स्टेप्स हैं जो आपको याद करने पड़ेंगे, ठीक। प्रैक्टिस करोगे तो हो जाएगा तैयार। तो इसमें तो मैं सहायता नहीं कर सकता हूँ इतनी ज़्यादा, मैं समझा सकता हूँ कि कॉन्सेप्ट क्या है। कॉन्सेप्ट ये है कि अगर हम यहाँ पर ए बना लें और यहाँ पर ए इनवर्स बना, ए इनवर्स का इनवर्स बना लें तो वो इक्वल प्रूफ हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या करा, ए दोनों तरफ ए इनवर्स के इनवर्स के कंपोजिशन को लगा दिया। तो आइडेंटिटी के साथ अगर किसी का भी कंपोजिशन करें तो वही एलिमेंट आ जाता है। और अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे हमने एसोसिएटिव लॉ फिर से लगा दिया। अब ये एक एलिमेंट है, ये ध्यान से देखो, ये पूरा एक एलिमेंट है और ये इसका इन्वर्स है। ध्यान से देखो, ये इन्वर्स अगर मैं एक एलिमेंट मानूँ तो ए इन्वर्स का इन्वर्स है ये, यानी कि इसका इन्वर्स है। तो यानी कि अगर मैं देखूँ तो ये क्या बनेगा, ये ई बनेगा। क्यों? किसी भी एलिमेंट का कंपोजिशन उसके इन्वर्स के साथ हमेशा आइडेंटिटी देता है, ठीक। तो ये ई आ गया और ये ये तो चल ही रहा है। अगर मैं इसका कंपोजिशन निकालूंगा तो वो क्या आएगा, ए, और यहाँ पर ए इन्वर्स चल रहा था और यही तो हमें प्रूफ करना था उस क्वेश्चन में, ठीक। खैर इसका ये पहला वाला पार्ट तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, दूसरा पार्ट इंपॉर्टेंट है, उसको देख लेते हैं आगे। दूसरे वाले पार्ट में देखिए, applying A operation B on the right in the L H S. अब ध्यान से देखो, अगर हम एल एच एस लेके चलें, एल एच एस में था क्या, ए ऑपरेशन बी का होल इनवर्स था, ठीक। तो उसमें हमने क्या करा, ए ऑपरेशन बी लगा दिया राइट में, ठीक। और वो किसके इक्वल आ जाएगा, ई के इक्वल। ऐसे ही अगर हम left hand R H S को लेके चलेंगे तो उसमें क्या था, हमें था B inverse operation A inverse दे रखा था, उसके भी राइट में हमने ए ऑपरेशन बी लगाया। अब ध्यान से देखो, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगाएंगे यहाँ पर। अगर हम डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगाएं तो ए इनवर्स और इसका कंपोजिशन आपस में ब्रैकेट में आ जाएगा और फिर वो बाहर करेगा, ठीक। ये क्या हो जाएगा, ई, इसके साथ इसका कंपोजिशन निकालेंगे बी आएगा, ठीक। बी इनवर्स कंपोजिशन में बी निकालेंगे तो वो भी ई आएगा। अब यहाँ पे भी ई आ गया था और ये भी ई है, तो यानी कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों इक्वल हो गए। इसका मतलब जो हमारा थ्योरम थी वो प्रूफ हो गई। अब आगे बढ़ते हैं, ऑर्डर ऑफ एलिमेंट को देखते हैं कि ये क्या होता है, ठीक है। ऑर्डर ऑफ एलिमेंट ऐसे होता है कि आ, हाँ, अगर हम कोई भी एक एलिमेंट उठाएं, मतलब किसी, अगर हमें कोई सेट दे रखा है या फिर ग्रुप दे रखा है, उसके एलिमेंट्स दे रखे हैं, तो अगर हम उसका कोई भी एक एलिमेंट उठाएं और उसकी पावर करते चले जाएं, मतलब अगर हमें दे रखा हो कोई एलिमेंट, मान लो वन दे रखा है, ठीक है, तो उसकी अगर हम पावर करते चले जाएं, पावर मतलब स्मॉलेस्ट पावर करते चले जाएं तब तक जब तक हमें आइडेंटिटी एलिमेंट मिल ना मिल जाए। जैसे कि अभी हम क्वेश्चन में देखेंगे कि क्या होता है। जैसे मान लो ये क्वेश्चन है, नीचे से इसको देखते हैं तो ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब यहाँ पे हमें एलिमेंट दे रखे हैं एक दो तीन चार, ये सारे एलिमेंट दे रखे हैं, ठीक है।
पूछा find the order of every element, हर एक एलिमेंट का ऑर्डर पर निकालना है। तो वन, अब यहाँ पे देखो इसमें आइडेंटिटी एलिमेंट क्या होगा, इसमें आइडेंटिटी एलिमेंट है वन, ठीक है। तो वन की पावर वन क्या होगा, हमारा आइडेंटिटी एलिमेंट देखो तो ऑर्डर ऑफ ए क्या वन क्या आ जाएगा, वन, ठीक है। अब अब देखो अगले वाले में माइनस माइनस वन में माइनस वन का अगर मैं वन का माइन पावर वन रखूँ तो वो कितना आएगा, माइनस वन, जो कि आइडेंटिटी एलिमेंट नहीं है क्योंकि वन है आइडेंटिटी एलिमेंट, ठीक। उसका स्क्वायर कर दो वो कितना आएगा, वन, ठीक है। तो और हाँ, अब ये मत कहना कि चार भी कर सकते हैं तब भी वन आएगा, लेकिन हमें स्मॉलेस्ट देखना होता है क्योंकि ऑर्डर में, ठीक है। छोटे से छोटे नंबर को देखते हैं, अगर बड़ा से बड़े में कोई दिक्कत नहीं है, तुम बड़ा करते चले जाओ, लेकिन ऑर्डर जो होगा वो छोटे में ही लिया जाएगा, ठीक। तो दो से नीचे प्लस के टू से नीचे की कोई भी पावर पे माइनस वन हमें वन नहीं दे सकता, ठीक है। तो हमारा जो माइनस वन का ऑर्डर होगा वो कितना होगा, टू। ऐसे ही अगर हम देखें माइनस सॉरी आई को देखें तो वो क्या होगा, आई की पावर फोर पे ही तो वन देगा। आई का स्क्वायर क्या होता है, माइनस वन, आई की पावर थ्री क्या होता है, माइनस आई, आई की पावर फोर I one होता है। तो इतनी पावर पे हमारा ऑर्डर क्या होगा, फोर। क्यों? क्योंकि आई की पावर फोर पे ही हमें आइडेंटिटी एलिमेंट मिल रहा है। ऐसे ही अगर माइनस माइनस आई को देखें तो उसकी पावर फोर पे हमें आइडेंटिटी एलिमेंट मिल रहा है, ठीक है। I hope ये ऑर्डर ऑफ एलिमेंट आपको क्लियर हो गया होगा। अब इसकी कुछ थ्योरम्स को देख लेते हैं। थ्योरम है the order of an element A of a group is the same as that of its inverse. मतलब कह रहा है कि अगर ए और ए इनवर्स को देखें तो जो ए का ऑर्डर होगा वही ए इनवर्स का ऑर्डर होगा, ठीक है। ये हमें प्रूव करना है। तो हमने क्या करा, हमने माना कि जो हमारा एलिमेंट ए है उसका ऑर्डर है एन और जो एलिमेंट ए इनवर्स है उसका ऑर्डर है एम, ठीक। तो अभी हमने पीछे देखा था कि हम ऑर्डर को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ओ ब्रैकेट में एलिमेंट is equals to जितना भी ऑर्डर हो। तो यहाँ पे हमने एक ऑर्डर क्या माना है, एन, ठीक। हाँ, तो अगर ये है तो इसका मतलब क्या हुआ, n is the smallest integer for which the a to the power n is equals to e. यहाँ पे ई हमारा क्या है, आइडेंटिटी एलिमेंट, ठीक। तो अब अगर हम क्या करें, दोनों तरफ इन्वर्स कर दें, दोनों तरफ इन्वर्स कर दें, स्क्वायरिंग करते हैं वैसे हम यहाँ पे इन्वर्स कर रहे हैं दोनों तरफ, ठीक। तो ये हो जाएगा इस तरीके का। और ई की पावर माइनस वन कुछ करें तो अगर मतलब आइडेंटिटी एलिमेंट के हम पावर कुछ भी कर दें वो हमेशा आइडेंटिटी एलिमेंट ही आएगा। ये बात याद रखना, ये एक की नोट बना के कहीं पे लिख लेना अपने पास कि आइडेंटिटी एलिमेंट की कुछ भी पावर करें वो हमेशा आइडेंटिटी एलिमेंट ही आएगा, ठीक। तो यहाँ पे ई की पावर माइनस वन हमें क्या देगा, ई, ठीक। वन को मैं अंदर ले आया, एन को मैंने बाहर ले लिया, कोई दिक्कत नहीं है, कर सकता हूँ मैं ऐसा। तो यहाँ पे ये बन गया ऐसा, ठीक। यानी कि इसका मतलब क्या हुआ, ऑर्डर ऑफ ए इनवर्स कितना हो गया, n smaller than equal to n. और ऑर्डर ऑफ ए इनवर्स मैंने माना कितना है, एम, तो यानी कि m is smaller than equal to n. समझ में आई बात? नहीं समझ में आई? चलो फिर से बता दे रहे। यहाँ पे ए माइनस वन को अंदर लाए, ठीक। अब यहाँ देखो ये ये फॉर्म से मैंने ये लिखा, अब मैं इसका उल्टा लिखूँगा, ठीक है। बट यहाँ पे क्या है, ए इनवर्स अंदर एलिमेंट क्या बन रहा है, ए ए की पावर माइनस वन, तो order of A A inverse is less than equal to n, ठीक है, less than equal to n लिखा जाता है। ये यहाँ पे इक्वल नहीं, ऐसे less than equal to n लिखा जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमने ए इनवर्स को क्या माना था, ऑर्डर ऑफ ए इनवर्स को क्या माना था, एम, तो m is less than equal to n. फिर अब हम लेके चलेंगे ए इनवर्स का ऑर्डर, ए इनवर्स का ऑर्डर है एम, ठीक। तो हमने क्या करा, ऐसे लिख दिया इसको, ऐसे करके खोल के, ठीक। अब माइनस वन को बाहर निकाला, ठीक है। अब हम क्या करें, या तो इस माइनस वन को उधर भेज दें या फिर दोनों तरफ निगेटिव पावर फिर से कर दें। तो अगर ऐसा करेंगे तो इन दोनों ही केसेस में हमें क्या मिलेगा, ए की power m is equals to e मिलेगा, क्यों, क्योंकि ई की पावर कुछ भी कर दो वो ई ही आता है, ठीक है। तो ये आ गया ई की power m is equals to e. अब यानी कि ये है अंदर ए और उसकी होल की पावर ई एम, सॉरी, ठीक है, इज इक्वल्स टू ई। तो यानी कि order of A is less than equal to m. अभी जो पूरी ये डेफिनेशन लिखी थी इससे हम लिख सकते हैं, ठीक है। अब ऑर्डर ऑफ ए हमने माना कितना था, एन, तो n is less than equals to m. अब ध्यान से देखो, एक एलिमेंट दूसरे एलिमेंट से छोटा है दूस, और उसके बराबर भी है, दूसरे और वही एलिमेंट उस, उस एलिमेंट से छोटा है और उसके बराबर भी है, मतलब एन एम से छोटा भी है और एन एम से बड़ा भी है और उसके बराबर भी है। तो इसका मतलब ये तब तभी पॉसिबल है जब एम और एन एक ही एलिमेंट हो, यानी कि वो आपस में बराबर हो। ये दोनों पॉस्टुलेट्स तभी पॉसिबल हैं जब हमारे पास एम और एन इक्वल हो, ठीक। तो एन इक्वल्स टू एम। अब इसका मतलब क्या हुआ कि जो ऑर्डर है इनवर्स का और एलिमेंट का वो दोनों सेम होंगे, ओके। आगे बढ़ते हैं। अब ये पेज है, इस पे दो थ्योरम्स हैं, ठीक है। दोनों ही आ, कह सकते हैं कि आपके इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है ए क्यू टू के एस्पेक्ट के हिसाब से, ठीक। बट जो ये वाली थ्योरम है ये थोड़ी सी ट्रिकी है, तो इसका मैं ट्रिकी पार्ट बता दे रहा हूँ, पूरी थ्योरम नहीं बता रहा हूँ आपको, पूरी थ्योरम देख लेना आप करके अपने आप, ठीक है। यहाँ पर ट्रिकी पार्ट क्या है, अगर हम इसका इन्वर्स निकाल रहे हैं, इसमें इन्वर्स सॉरी स्क्वायरिंग क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें इसकी जनरल फॉर्म लिखनी है। क्यों? क्योंकि हमें ए की पावर एन लगाना पड़ेगा ताकि तभी तो हम इसका ऑर्डर निकाल पाएंगे। अगर हम ए की पावर एन नहीं, नहीं डालेंगे तो हम इसका ऑर्डर नहीं निकाल पाएंगे। तो हमें ये पार्ट निकालने के लिए हम पहले इसका स्क्वायर कर देंगे, ठीक। स्क्वायर करने पे हमें क्या मिलेगा, इस तरीके का सॉल्यूशन करके मिलेगा, ठीक। क्यों, कैसे कर लेगा, ये देखो स्क्वायरिंग का तो मैं दो, दोनों दो, दो बार मल्टीप्लाई करके ऐसे लिख दूँ, इससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगाओ, एक्स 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 इनवर्स का कंपोजिशन करो, एक्स एक्स इनवर्स क्या होगा, ई, ठीक। ए ई कितना होगा, ए, ठीक। ए ए कितना होगा, ए स्क्वायर, तो एक्स इनवर्स ए स्क्वायर बन गया। अब जनरल टर्म्स में बात करें तो इसकी होल की पावर अगर हम एन करेंगे तो इसका मतलब क्या होगा, ये अंदर ए की पावर एन आ जाएगा, ठीक। और ए की पावर एन क्या होगा, ए की पावर एन होता क्या है, ए की पावर एन होता है ई, यहाँ पे देखो हमने लिखा है ये, ठीक। तो ई हो गया, एक्स एक्स इनवर्स क्या होता है, ई, तो यानी कि क्या होगा, इसका पूरे का जो वो होगा आ, ये पूरा जो आ गया वो हमारे आइडेंटिटी एलिमेंट के इक्वल हो गया, यानी कि इसका ऑर्डर कितना हो गया, इसका ऑर्डर हो गया एन, यानी कि order of X inverse A is less than equal to N. लेकिन हमने इसका इसका ऑर्डर माना क्या है, एम, तो M is less than equal to N. Similarly अगर हम देखें तो अगर हम इसका ऑर्डर लेके चलेंगे तो वो तो एम के इक्वल है और इसकी होल की पावर एम कर देंगे फिर, ठीक, क्योंकि ऑर्डर को हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है। अब ए की पावर एम, जनरल टर्म देखें तो अंदर आ जाती पावर ए पे इसमें ही, है ना, तो ए की पावर एम हो गया। और ए की पावर एम में हमने क्या करा कि हमने दोनों तरफ आ, दोनों तरफ ऐसे कर लो, एक्स एक्स इनवर्स कर लो, ई क्यों, ई क्या होता है, ई को अगर हम ऐसे भी लिख दें तब भी कोई दिक्कत नहीं। आप राइट और लेफ्ट कैंसिलेशन और लगा दो, एक्स एक्स इनवर्स हट जाएगा, एक्स एक्स कट जा हट जाएगा, तो इसका मतलब क्या हो गया, ये ए की power M equals to E हो जाएगा। यहाँ से क्या मिल जाएगा हमें, यहाँ से मिल जाएगा हमें N is less than equal to M, और इसका मतलब क्या हुआ, एम और एन इक्वल हो गए, ठीक है। I hope ये वाली की थ्योरम क्लियर हो जाएगी, एक बार देखना सोल्यूशन हो जाएगी क्लियर, ना हो तो इसको थोड़ा सा स्लो करके रिकैप को देख लेना, आ जाएगी, ठीक है। मैं आपको अगले टॉपिक लेके चल रहा हूँ। अगला टॉपिक है सब ग्रुप। सब ग्रुप क्या होता है? सब ग्रुप बेसिकली ग्रुप से ही डिवाइड हुआ, ड्राइव हुआ है, बट यहाँ पे क्या होता है, जहाँ पर हमारे पास जी होता है, हम मान रहे हैं यहाँ पे हमारे पास एच है। एच क्या है, एक नॉन एम्प्टी सबसेट है जी का, ठीक है, और जो सबसेट बना है जी से एच, ठीक है, तो एच भी वही सारी प्रॉपर्टीज़ को फॉलो कर रहा है जो जो कि प्रॉपर्टीज़ जी फॉलो कर रहा है उस गिवन ऑपरेशन के रेस्पेक्ट में। मतलब अगर हमारा आ, हम बात करें जी कॉमा ओ की, तो जो हमारा Algebraic Structure बनेगा एच कॉमा ओ, वो भी एसोसिएटिव होगा, क्लोजर होगा, आइडेंटिटी एलिमेंट होगी उसके अंदर और इनवर्स को एग्जिस्ट करेगा। मतलब कि अगर हम जो भी प्रॉपर्टीज़ जी में लाई करेंगी, माने कि ऐसे समझ सकते हैं, हम्म, मान लो कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं आपकी आपकी अंदर जो आपके फादर से आपको इनहेरिट हुई हैं, ठीक है, वही सिमिलर कॉन्सेप्ट यहाँ पे है। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो प्रॉपर्टीज़ जी में है वही सेम एग्जैक्ट प्रॉपर्टीज़ एच में भी अप्लाई हो जाएंगी, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि आपके फादर की हाइट लंबी है तो आपकी भी हाइट लंबी है, इसका मतलब क्या हुआ, आपके पाप आपने अपने फादर की प्रॉपर्टीज़ को इनहेरिट कर लिया, ठीक। तो यही कॉन्सेप्ट यहाँ पर भी है। अब इससे रिलेटेड कुछ थ्योरम्स देख लेते हैं, अगर आपको सब ग्रुप क्लियर हो गया तो डेफिनेशन पढ़ लेना वीडियो पॉज करके, ठीक है, समझ में आ जाएगी बात, ठीक।
अब ये कह रहा है कि जो ग्रुप है और जो सब ग्रुप है उसकी जो आइडेंटिटी एलिमेंट होता है वो सेम होता है, ठीक है, ये हमें प्रूव करना है, ठीक है। तो हमने माना कि एच एक सब सब ग्रुप है और जो हमारा जी है वो एक ग्रुप है, ठीक है। और ई और ई डैश हमने दो आइडेंटिटी एलिमेंट मान लिया। अब अगर हम उनको को यूनिक प्रूफ करना है तो यानी कि हम इसको इक्वल प्रूफ कर दें तो यानी कि हमारा काम बन जाएगा, ठीक। तो अगर हम देखें तो हमने माना कि कोई एक एलिमेंट ए है, अगर ए हमारा एलिमेंट एच में है तो वो जी में भी होगा, क्यों? क्योंकि एच सबसेट है जी का, ठीक है। तो अगर हम आइडेंटिटी एलिमेंट ई जो कि हमारा जी है उसके साथ कंपोजिशन निकालें ए की, तो वो हमारी क्या आनी चाहिए, ए के इक्वल। ऐसे अगर हम ई डैश के साथ निकालें कंपोजिशन, वो भी हमारी ए के इक्वल आनी चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ, ये और ये दोनों इक्वल होंगे तो हमने इसको इक्वल रख दिया। अब ध्यान से देखो, यहाँ पे कैंसिलेशन और लगा देंगे लेफ्ट वाला, और ई और ई डैश इक्वल प्रूफ हो जाएंगे। सिंपल है, बेसिक सी थ्योरम है, प्रैक्टिस कर लेना, आ जाएगी। अब ये जो थ्योरम है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे ये है the necessary and sufficient condition for a non empty subset H of a group G be sub group if, अगर कोई non empty set sub group है तो इसकी मतलब वो ये प्रॉपर्टीज़ को फॉलो करेगा, ठीक। अब नेसेसरी सफिशिएंट कंडीशन कैसे प्रूव करते हैं? नेसेसरी कंडीशन में ये होता है जो चीज़ हमें लेके चलनी है, मतलब ये जो इफ़ वाला पार्ट है ये सब हमें लेके चलना है, ठीक है। तो हम नेसेसरी कंडीशन में ये सब पार्ट प्रूव करेंगे with the help of this theory, ठीक है। जितना ये थ्योरेटिकल पार्ट है इससे हम ये सब ये प्रूव करके लाएंगे, ठीक। और फिर सफिशिएंट कंडीशन में हम इस थ्योरी की हेल्प, सॉरी इस गिवन पार्ट की हेल्प से इसको प्रूव कर देंगे। तो ये होता है नेसेसरी एंड सफिशिएंट कंडीशन के अंदर। अब देखो नेसेसरी कंडीशन के अंदर हम कर क्या रहे हैं, हमने माना कि एच एक सब ग्रुप है, हमें प्रूव करना है ना, वैसे तो बेसिकली थ्योरम में प्रूव करना है, लेकिन अगर हम नेसेसरी कंडीशन के अंदर आए तो हम मान के चल रहे हैं जो हमें प्रूव करना है वो ऑलरेडी प्रूव्ड है, तो हमें जो कंडीशन लेके चल रही है वो हमें प्रूव करनी पड़ेगी इसके अंदर। तो एच अगर एक सब ग्रुप है और ए और बी दो एलिमेंट है एच के अंदर, ठीक है। तो अब ध्यान से देखो, अगर कोई सब ग्रुप होता है तो उसके अंदर जितने भी एलिमेंट होते हैं वो सब इन्वर्स को एग्जिस्ट करता है एच के अंदर, उनका इन्वर्स एग्जिस्ट करेगा एच के ही अंदर। Same same concept as G, ठीक है। तो अगर हम बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पर भी आ, जो बी है उसका इन्वर्स एग्जिस्ट करेगा एच के अंदर, ठीक। तो अब अगर हमारा ए है एच के अंदर, बी इन्वर्स एच के अंदर है, तो अगर हम क्लोजर प्रॉपर्टी से देखें तो ए ऑपरेशन बी इन्वर्स भी एच के अंदर एग्जिस्ट करेगा, और यही बात तो हमें यहाँ पे प्रूव करनी थी, तो ये यहाँ पे प्रूव होगी। अब सफिशिएंट कंडीशन के अंदर देखते हैं क्या होता है। सफिशिएंट कंडीशन के अंदर हमारे पास क्या है, एच एक सब नॉन एम्प्टी सबसेट है जी का। पिछली नेसेसरी कंडीशन में हमने सब ग्रुप माना था, लेकिन हम यहाँ पे नॉन एम्प्टी सबसेट मान रहे हैं, क्यों? क्योंकि हमें सब ग्रुप अब प्रूव करना है, और हमारे पास कंडीशन क्या गिवन है, ये वाली जो अभी हमने पीछे नेसेसरी कंडीशन में प्रूव करी थी। अब अगर हमें एच सब ग्रुप प्रूव करना है तो हमें क्या क्या प्रूव करना पड़ेगा, जैसे आइडेंटिटी, इनवर्स, क्लोजर और एसोसिएटिव, ठीक है। तो सबसे पहले हमने माना कि अगर ए एच के अंदर बिलोंग कर रहा है और ए इनवर्स एच के अंदर बिलोंग कर रहा है, ठीक है। एक मिनट, यहाँ पे ये रॉन्ग लिख, गल, गलत लिख गया है, ये ए होगा और ये भी ए होगा, ठीक है। अगर ए बिलोंग कर रहा है एच को और ए फिर से बिलोंग कर रहा है एच को, तो इसका मतलब क्या हुआ, जो कंडीशन है ए ऑपरेशन बी इनवर्स, इसके हिसाब से A operation A inverse belong करेगा एच के अंदर, ठीक है। और ए ऑपरेशन ए इनवर्स क्या होता है, बेसिकली ये ई होता है या आइडेंटिटी होता है। तो ये हमारा प्रूफ हो गया कि आइडेंटिटी एलिमेंट हमारा एच के अंदर बिलोंग कर रहा है। अब आगे देखें तो ई बिलोंग करेगा अगर एच को और ए बिलोंग करेगा एच को, ठीक है। तो अब जो ये कंडीशन है इसके हिसाब से E operation A inverse belong करना चाहिए एच को। तो और फिर अगर हम कंपोजिशन देखें तो आइडेंटिटी का कंपोजिशन किसी के साथ करो तो वो हमेशा वही एलिमेंट आता है, तो A inverse belongs to H, इसका मतलब इनवर्स भी एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक। दो हो गई। अब तीसरी, अगर हमारा ए एच को बिलोंग करेगा, बी एच को बिलोंग करेगा, ठीक है, बी इनवर्स एच को बिलोंग करेगा, तो ये वाली जो कंडीशन है इसके हिसाब से ऑपरेशन बी इनवर्स का इनवर्स एग्जिस्ट करना चाहिए एच के अंदर। और इनवर्स का इनवर्स मतलब अभी हमने पीछे प्रूफ करा था कि वो वही एलिमेंट होता है, तो ए ऑपरेशन बी के इक्वल हो जाएगा। अब एक प्रॉपर्टी है कि अगर आप किसी भी सबसेट के अंदर देखें, अगर हमारा मान लो एच सबसेट है जी का, ठीक है, तो जी में अगर एसोसिएटिव लॉ होल्ड हो रहा है और कम्यूटेटिव लॉ होल्ड हो रहा है तो वो एच के अंदर भी होल्ड होगा। ये बात आपको याद करनी है, बेसिकली सीधे से मैं बोल रहा हूँ, याद करनी है तो याद करनी है। क्या कि अगर कोई सबसेट है किसी भी एल, किसी भी सेट का, ठीक है, तो जो अगर एसोसिएटिव लॉ और कम्यूटेटिव लॉ जो सुपर सेट है उसमें होल्ड कर रहा है तो वो सबसेट में भी होल्ड करेगा। तो यानी कि अगर जी में एसोसिएटिव लॉ होल्ड कर रहा है तो एच में भी वो होल्ड करेगा। यही बात यहाँ पे लिखी हुई है और इसके मदद से चारों कंडीशन जो ग्रुप होने के लिए होती हैं वो सब प्रूफ हो गई। तो इसका मतलब एच एक सब ग्रुप हो गया जी का। अगली थ्योरम देख लेते हैं। कह रहा है कि कि a non empty set subset H of a group G is a subgroup if and only if A belongs to B, H and B belongs to H, which implies that A operation B belongs to H. और सेकंड वाले पार्ट में A belongs to H which implies that A inverse belongs to H। तो हम प्रूव करेंगे, ठीक है। हमने माना कि नेसेसरी कंडीशन में H सब ग्रुप है, तो अगर ये सब ग्रुप है तो उसका मतलब ये क्लोजर प्रॉपर्टी को फॉलो करेगा। तो अगर ए बिलोंग करेगा एच को, बी बिलोंग करेगा एच को, तो इसका मतलब ए ऑपरेशन बी भी बिलोंग करेगा एच के अंदर, ठीक है। हाँ, और ये सब ग्रुप है तो इसका मतलब इसमें जितने भी एलिमेंट हैं उन सबके इनवर्स एग्जिस्ट करने चाहिए, ठीक। तो अगर ए है तो उसका ए इनवर्स ए इनवर्स भी एग्जिस्ट करना चाहिए, तो यही बात यहाँ पे लिख दी है, ठीक। अब अब हम आते हैं सफिशिएंट कंडीशन में। सफिशिएंट कंडीशन के अंदर हम देखते हैं कि अगर हमारे पास कोई नॉन एम्प्टी सबसेट जी है और sorry non empty set G है और उसका सबसेट है एच, ठीक। तो अगर हम देखें तो हमारे पास जो कंडीशन गिवन है उसके हिसाब से अगर हमारे पास ए एच के अंदर है, बी एच के अंदर है, तो ए ऑपरेशन बी भी एच के अंदर होगा, ठीक। अब ये हो गया हमारा क्या, यहाँ पे ये हो गया प्रूफ क्लोजर, ठीक। अब हम आगे की प्रॉपर्टीज़ को प्रूव करेंगे। प्रूव हो गया, अब हम एसोसिएटिव प्रूव करेंगे। अब मैंने पीछे बात बताई थी कि अगर सबसेट है और जो सुपर सेट है उसके अंदर एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होल्ड कर रही है और कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी होल्ड कर रही है, तो फिर वो जो सबसेट है उसमें भी होल्ड करेगी। वही बात मैंने यहाँ पे उसी से प्रूव कर दी है, ठीक है। अब थर्ड प्रॉपर्टी पे आते हैं। थर्ड में हमें आइडेंटिटी एलिमेंट को प्रूव करना है, ठीक। तो अगर हमारे पास ए एच को बिलोंग करेगा और कंडीशन के हिसाब से इनवर्स भी फिर एच को बिलोंग करना चाहिए, जो हमने सेकंड कंडीशन थी उस, उसमें लिखा हुआ था, ठीक है। तो अगर ये भी है और ये भी है तो अभी हमने प्रूव करा है कि ये क्लोजर होगा, ठीक। तो क्लोजर होगा तो यानी कि इनका कंपोजिशन में एच के अंदर होना चाहिए, और कंपोजिशन दे, देखें तो वो क्या आ रहा है ई, तो यानी कि आइडेंटिटी एलिमेंट भी बिलोंग कर रहा है, ठीक। अब इनवर्स सेकंड वाली कंडीशन तो साफ साफ बोल रही है कि अगर ए है तो इनवर्स भी एक्स, एक्स एच के अंदर होगा, ठीक। तो यानी कि इसका मतलब चारों के चारों पोस्टुलेट्स हो गए प्रूफ। अब चारों के चारों पोस्टुलेट्स प्रूफ हो गए तो इसका मतलब हो गया कि हमारा जो एच है वो सब ग्रुप होगा जी का, ठीक। इसके बाद वाली थ्योरम ये भी इतने नहीं आती है, इसमें कुछ नहीं है। यहाँ पर जो एच वन हमें ये प्रूव करना है कि अगर H one H two sub group है तो H one intersection H two भी एक सब ग्रुप होगा, ठीक है। मैं ये मैं ये चाहता हूँ कि आप इस थ्योरम को देखें, ये थोड़ी सी अच्छी थ्योरम है, इसको खुद से करें, ना समझ में आए तो हम आपको बता देंगे। और अगली वीडियो में हम सब सेमी ग्रुप को स्टार्ट करेंगे। इस वीडियो के लिए इतना ही कंटेंट रखते हैं और thank you इस वीडियो को देखने के लिए यहाँ तक। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो जो करना चाहें करें, और और भी वीडियोस हमने डाली हैं अपने चैनल पर बहुत से सब्जेक्ट को रिलेटेड, तो आप उनको भी चेक कर सकते हैं। और ऐसी वीडियोस के लिए और देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद।